इगई उपज की खरीद ने पिछले कई दसकों के रिकॉर्ड तोड़ दिये हैं, देश की एक हजार से ज़्यादा मंडियों को इनाम योजना से जोड़ कर, हमने किसानों को कहीं पर भी अपनी उपज बेचने का एक प्रेटफॉर्म दिया। और इसके साथ ही देश भर की करशी मंडियों के आधुनी करण पर भी हमने करोड़ों रुपिये खर्च किये। साथियों, आज केंद्र सरकार का करशी बजेट पहले के मुकाबले पाज गुना बढ़ गया है। हर वर्ष सवा लाग करोड रुपे से अधिक करशी पर खर्च किये जा रहे हैं। एक लाग करोड रुपिये के अग्रिकल्चर इंफ्रास्टेक्टर फंड के माध्यम से गाउं और खेत के इंदद्दीक, भंडारन, इसकी ववस्ता, क्रिशी उपकरण जैसी अनेक सुविधाओं का विस्तार, ये सारी बाते तेजी से हो रही हैं। छोटे किसानों की ताकद बढ़ाने के लिए 10,000 एप्पियो किसान उपादक संगर्षन बनाने का अभियान भी जा रही है। इस पर भी करीब 7,000 करोड रुपिये खर्च किये जा रहे हैं। माइक्रो इरिगेशन फंड के आवटन को भी दो गुना करके 10,000 करोड रुपिये कर दिया गया है। हमने करोड लोन भी दो गुना कर दिया तो इस वर्ष 16,000,000 करोड रुपिये हो जाएगा। अब पशुपालकों को मचली पालन से जुड़े हमारे किसानों को भी किसान क्रेडिट कार का लाब मिलना शुरू हो गया है। यानि हमारी सरकार किसानों के हित में हर संभव कदम उठा रही हैं, लगातार एक के बाद एक नए कदम उठाती जा रही है। किसानों की आर्थिक स्थिती सुधरे उन्ती मजबूत हो इसके लिए पूरी इमानदारी से काम कर रही है। साथियों, किसानों की स्थिती को सुधारने की इसी महाभियान में देश में तीन करशी कानून लाए गए थे। मकसद ये था कि देश के किसानों को, खास कर छोटे किसानों को और ताकत मिले, उन्हें अपनी उपज की सही कीमत और उपज बेचने के लिए जादा से जादा बिकल्प मिले। बर्सों से ये मांग देश के किसान, देश के किसी विशेशग्य, देश के किसी अर्थसास्त्री, देश के किसान संगठन लगातार कर रहे थे। पहले भी कई सरकारों ने इस पर मन्थन भी किया था, इस बार भी संसद में चर्चा हुई, मन्थन हुआ और ये कानून लाए गए। देश के कोने कोने में कोटी कोटी किसानों ने, अनेक किसान संगठनों ने इसका स्वागत किया, समर्थन किया। मैं आज उन सभी का बहुत बहुत आभारी हूँ, धन्यवाद करना चाहता हूँ। साथियों, हमारी सरकार, किसानों के कल्याण के लिए, खासकर छोटे किसानों के कल्याण के लिए, देश के क्रसी जगत के हित्में, देश के हित्में, गाउं गरीब के उजवल भविश्य के लिए, पूरी सत्य निष्ठा से, किसानों के प्रती पूर्ण समर्परभाव से, नेक नियत से ये कानून लेकर आई थी। लेकिन, इतनी पवित्र बात, पूर्ण रुप्षे शुद्ध किसानों के हित्की बात, हम अपने प्रयासों के बावजूत, कुछ किसानों को समझान नहीं पाए। बले ही किसानों का एक वर्ग ही विरोत कर रहा था, लेकिन फिर भी ये हमारे लिए महत्वपूर्ण था। कृषी अर्थसात्रियों ने, वैज्याकिनिकों ने, प्रगतिशिल किसानों ने भी उने कृषी कानूनों के महत्वपूर्ण को समझाने का भरपूर प्रयास भी किया। हम पूरी विनम्रता से, खूले मन से उन्हें समझाते रहें, अनेक माध्यमों से व्यक्तिगत और सामुहिक बात्चित भी लगातार होती रही है। हमने किसानों की बातों का, उनके तर्ग को समझने में भी कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ी। कानून के जिन प्रावधानों पर उन्हें एतराज था, सरकार उन्हें बदलने के लिए लिए भी तैयार हो गई। दो साल तक हमने इन कानूनों को सस्पन करने का भी प्रस्ताव दिया। इसी दोरां ये विशय माननीय सर्वोचे नयाले के पास भी चला गया। ये सारी बाते देश के सामने हैं। इसलिए मैं इनके अधिक विस्तार में नहीं जाओंगा। साथ क्यों मैं आज देश वास्यों से ख्षमा मागते हुए है। सच्चे मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूँ कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी जिसके कारण दिये के प्रकास जैसा सत्या कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए। आज गुरु नानक देवजी का पवित्र प्रकाश पर्व है। ये समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है। आज मैं आपको पुरे देश को ये बताने आया हूँ कि हमने तीन कुरुसी कानुनों को वापस लेने का रिपील करने का निरने लिया है। इस महिने के अंत में शुरू होने जा रहे है समसत सत्र में, इसी महिने में हम तीन कुरुसी कानुनों को रिपील करने की सम्विधानिक प्रक्लिया को पूरा कर देंगे। साथियो, मैं आज अपने सभी अंदोलन रत किसान साथियों से आगर कर रहा हूँ। आज गुरु परब का पवित्र दीन है। अब आप अपने अपने घर लोटे, अपने खेत में लोटे, अपने परिवार के बीच लोटे, आईए एक नई शुरुवात करते हैं, नए सिरे से आगे बढ़ते हैं। साथियों, आज ही सरकार ने किसी क्षेतर से जुड़ा एक और अहम फैसला दिया है। जीरो बजट खेती, यानि प्राकृतिक खेतु को बढ़ावा देने के लिए, देश की बदलती आवश्यक्ताओं को धान में रखकर, क्रॉप पैटर्न को बैज्ञानिक तरीके से बदलने के लिए, मस्पी को और अधिक प्रभावी और पारदर से बनाने के लिए, ऐसे सभी विश्वों पर भविश्यको धान में रखते हुए, निरने लेने के लिए, एक कमीटी का गठन किया जाएगा। इस कमीटी में केंद्र सरकार, राज्य सरकारों के प्रतिनीदी होंगे, किशान होंगे, कृष्य वज्ञानिक होंगे, कृष्य अर्थसात्री होंगे, साथियों हमारी सरकार किसानों के हित में काम करती रही है और आगे भी करती रहेगी मैं गुरु गोविन सिंजी की भावना में अपनी बात समात्त करूँगा देही सिवावर मोहे है सुब कर्मन ते कभून न टरो हे देवी मुझे ये बर दिजिये कि मैं सुब कर्म करने से कभी पीछे ना हटो जो किया किसानों के लिए किया जो कर रहा हूँ देश के लिए कर रहा हूँ आप सभी के आशिरवाद से मैंने मेहनत में पहले भी कोई कमी नहीं की थी आज मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ कि अब और ज्यादा महनत करूँगा ताकि आपके सपने साकार हो सके देश के सपने साकार हो सके आपका बहुत बहुत धन्या देव दिपावली का पावन पर्व है आज गुरु नानक देव जी का भी पवित्र प्रकाश पर्व है मैं विश्व भर में सभी लोगों को और सभी देश वास्यों को इस पावन पर्व पर हारदिक बधाई देता हूँ ये भी बहुत सुखद है कि डेड़ साल के अंतराल के बाद करतारपूर साहिब कोरिडोर अब फिर से खुल गया है गुरु नानक जी ने कहा है वीच दुनिया सेवी कमाईए तदरगी ही बेशन पाईए यानि संसार में सेवा का मार्ग अपनाने से ही जीवन सफल होता है हमारी सरकार इसी सेवा भावना के साथ देश वांसियों का जीवन आसान बनाने में जुटी है नजाने कितनी पेडिया जिन सपनों को सच होते देखना चाहती थी भारत आज उन सपनों को पूरा करने का भरपूर प्रयास कर रहा है साथियों अपने पाँच दसक के सारवजनिक जीवन में मैंने किसानों की परिशानियों को उनकी चुनोतियों को बहुत करीब से देखा है महसूस किया है इसलिए जब देश ने मुझे 2014 में प्रधान मंत्री के रूप में सेवा का अवसर दिया तो हमने क्रिशी विकास किसान कल्यान को सरवोच्च प्रात्विक्ता दी साथ क्यों इस सच्चाई से बहुत लोग अंजान है कि देश के सो में से असी किसान छोटे किसान है उनके पास दो हेक्टर से भी कम जमीन है आप कल्पना कर सकते हैं इन छोटे किसानों के संख्या दस करोड से भी जादा है उनकी पूरी जिन्दिकी का आधार यही छोटी सी जमीन का टुकड़ा है यही उनकी जिन्दगी होती है और इस छोटी सी जमीन के सहारे ही वो अपना और अपने परिवार का गुजारा करते हैं पीड़ी दर पीड़ी परिवारों हमें होने वाला बटवारा इस जमीन को और छोटा कर रहा है इसलिए देश के छोटे किसानों की चुनोतियों को दूर करने के लिए हमने बीज, बीमा, बाजार और बचत इन सभी पर चवो तरफा काम किया साथियों, किसानों की स्थिती को सुधारने की इसी महाभियान में देश में तीन करशी कानून लाए गए थे मकसद ये था कि देश के किसानों को खास कर छोटे किसानों को और ताकत विले उन्हें अपनी उपज की सही कीमत और उपज बेचने के लिए जादा से जादा बिकल्प मिले ये विशय माननी ये सर्वोच नयाले के पास भी चला गया ये सारी बाते देश के सामने है इसलिए मैं इनके अधिक विस्तार में नहीं जाओंगा साथ क्यों मैं आज देश वास्यों से क्षमा मागते हुए है सच्चे मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूँ कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी जिसके कारण दिये के प्रकास जैसा सत्य कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए आज गुरु नानक देवजी का पवित्र प्रकाश पर्व है ये समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है आज मैं आपको पुरे देश को ये बताने आया हूँ कि हमने तीन कुरुसी कानुनों को वापस लेने का रिपील करने का निरने लिया है किस अपने साकार हो सके देश के सपने साकार हो सके आपका बहुत बहुत धन्या धन्या